राधे राधे, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं भक्तों आप सब? I hope सभी अच्छे ही होंगे। मैं sangeetasharma bhakti bhajan riya के चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। तो भक्तों आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने वाली हूँ, जैसे अगर हम अगर हम अपने ladoo gopal जी को बाहर कहीं घुमाने ले जा रहे हैं दो चार दिन के लिए, तो उनके लिए हमें कौन कौन सी ड्रेस रखनी चाहिए जिससे कि हम इजीली रख सकें। तो आपके साथ मैं आज वही शेयर कर रही हूँ कि आप कैसी ड्रेस ले जा सकते हैं अपने ladoo gopal जी की सफर में या फिर कहीं घूमने जा रहे हैं। वही जैसे कि अब ठंड चल रही है तो ladoo gopal जी की आप इस तरीके की ड्रेस ले जा सकते हैं, चाहे आपके छोटे ladoo gopal हैं या फिर बड़े ladoo gopal हैं, तो आप इस तरीके की ड्रेस ले जा सकते हैं। तो ये मैंने पजामी बनवाई हुई है, क्योंकि हम फ्रॉक वगैरह ले जाएंगे तो हमें तब भी नीचे पजामी पहनानी पड़ेगी। तो आप इस तरीके की जैकेट बनवा सकते हैं। तो आप ये देख सकते हैं कितनी क्यूट है, और इसमें कॉलर और ये मैंने बटन लगवाए हैं। तो ये सफर में हम इजीली ये ड्रेस लेके जा सकते हैं। और ये छोटी छोटी भी होती हैं, ज्यादा जगह भी नहीं घेरती हैं। तो मैंने ये बनवाई हुई है, ये कॉलर वाली बनवाई हुई है, ज्यादातर मैंने ये ड्रेसें बनवाई हुई हैं। और ये है वेलवेट में। तो आप इस तरीके की ड्रेस लेके जा सकते हैं सफर में। तो मैं मैंने भी ladoo gopal जी के लिए सफर के लिए जैसे ठंड में मैं ये ड्रेस जैसे ले जाती हूँ, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी मैं ये शेयर कर दूं। और एक ये ड्रेस है, इसको भी ले जा सकते हैं हम। इसमें ये जो अटैच है, इसमें कैप भी अटैच है और इसके साथ भी इस तरीके की पजामी है। एक ये मैंने ड्रेस बनवाई हुई है, थोड़ी अलग अलग डिजाइन की बनवाई हुई है। ये भी पजामी है और ये इसके साथ ऊपर की टी शर्ट है। ये इस तरीके से आ जाती है, आप समझ ही गए होंगे। ये इस तरीके से आएगी, ऊपर से ये आ जाएंगे। तो ये इस तरीके की ड्रेस है। तो आप अगर आपके घर के पास कोई ऐसी ड्रेसें बनाता है तो आप भी बनवा सकते हैं। तो एक ये ड्रेस हो गई और सारी मैंने अलग अलग डिजाइन की बनवाई हुई है। और ये इस वाले ड्रेस के साथ की ये कैप भी है। तो इस तरीके की जब आप बनवाएं तो इस तरीके की पूरा आप सेट बनवा सकते हैं। अगर वूलन में बनवानी है आपको छोटे छोटे ladoo gopal की, तो आप इस तरीके की ड्रेस भी बनवा सकते हैं। और एक ये है छोटे ladoo gopal की। तो जैसे मैं सर्दियों में सफर में जाती हूँ तो इस तरीके की ड्रेस मैं ये ले जाती हूँ और इजीली उनकी बकेट में आ भी जाती है, बड़े लड्डू की भी छोटे लड्डू की भी। तो मैं इजीली ये ड्रेसें इजीली ये ड्रेसें बकेट में आ जाती हैं। तो मैं इस तरीके की ड्रेसें ले जाती हूँ। और आजकल तो बाजार में भी आने लगी हैं इस तरीके की छोटी छोटी ड्रेसें काफी आने लगी हैं। तो आप ये देख सकते हो, ये छोटी हमारी केशवी की है और ये छोटे लड्डू की, और जो मैंने अभी आपको पहले दिखाई हैं ये हमारे बड़े लड्डू की हैं। तो ऐसी मैंने काफी सारी ड्रेसें बनवा सक-, बनवाई हुई हैं जो मतलब अटैच है कैप, जिसमें सभी की मैंने, मैं सभी की नहीं दिखाऊंगी क्योंकि बहुत सभी की दिखाऊंगी चारों बच्चों की, तो फिर काफी सारी फिर ड्रेसें निकालनी पड़ेंगी। तो मैं आपको एक एक ही दिखा रही हूँ। और इसके साथ की पजामी भी है। और ये सारी गर्म ड्रेसें हैं, ठंडी नहीं है। और गर्मियों में भी मैं समर में इस तरीके की ड्रेसें बनवा लेती हूँ। तो मेरे पास कमेंट आया था कि मैम आप लड्डू गोपाल जी की जो शॉर्ट ड्रेसें हैं वो दिखाइए, तो इसलिए मैंने सोचा मैं आपको ड्रेस भी दिखा दूंगी और सफर में आप इस तरीके की ड्रेसें लेके जा सकते हैं लड्डू गोपाल की। तो एक ये रेड वाली है, इसमें भी हुडी है ये पीछे, और लड्डू गोपाल जी अच्छे से इनका सर कवर हो जाता है, ठंड नहीं लगती है बिल्कुल भी। तो साथ में ये पजामी भी बनवाई हुई है। अगर आपको गोल में बनवानी है तो आप इस तरीके की बनवा सकते हैं। इसमें जैसे प्लेटें वगैरह नहीं है तो ये भी स्पेस कमी घेरता है, तो आप इस तरीके की बनवा सकते हैं। जैसे गोल शेप में, इसमें प्लेटें नहीं है, इस तरीके की बनवा सकते हैं, छोटी बड़ी कोई भी, तो ये भी इजीली आ जाती हैं। और एक ये वुलन में है लड्डू गोपाल की, छोटे वाले की, ये भी इस तरीके की है। जैसे मैंने आपको अभी बड़े लड्डू गोपाल की दिखाई थी, वो तो मैंने कपड़े से बनवाई हुई थी गरम, और ये है वुलन में, और ये हमारे छोटे लड्डू की, और ये है उसके साथ की कैप। तो इस तरीके की बहुत सारी ड्रेसें हैं मेरे पास, छोटी छोटी सी ड्रेसें। तो मैं सारी नहीं दिखा रही आपको, थोड़ी ड्रेसें दिखाई है मैंने आपको। और आप एक इस तरीके की ड्रेस भी बनवा सकते हो गरम में, जैसे मैं आपको दिखा देती हूँ, इसमें वेलक्रो लगी हुई है और एक वेलक्रो यहाँ पे लगाई हुई है। जैसे आप ले जा रहे हैं सफर में तो अपने लड्डू गोपाल जी को रात को पहना सकते हैं, या फिर सुबह में उनको बिठा रहे हैं आप, तो आप इस तरीके की ड्रेस पहना सकते हैं। तो इसमें कैप भी है ये, और ये इस तरीके की है। आप इसके नीचे पजामी डाल सकते हैं छोटी सी, और ऊपर से ये डाल दें, और कैप है इसके अंदर। तो आप इस तरीके की ड्रेसें सफर में ले जा सकते हैं। तो मैं सारी ड्रेसें आपको दिखा नहीं रही हूँ, कुछ ही ड्रेसें दिखाई हैं मैंने, क्योंकि मेरे पास तो राधा रानी की <clears throat> बड़े लड्डू गोपाल की सेम ही ड्रेस है, और केशव और केशवी की सबकी सेम ही ड्रेस है। तो मेरे पास चार चार के, मतलब दो हमारे <clears throat> बड़े लड्डू गोपाल और राधा रानी की है, दो छोटे राधा, मतलब छोटे लड्डू और छोटे राधा रानी की है।
तो मैंने आपको कुछ ही ड्रेसें दिखाई हैं, तो आप इस तरीके की ड्रेसें बनवा सकते हैं और इस तरीके की आप बकेट ले सकते हैं और इजीली इसमें <clears throat> इजीली आप इसमें कपड़े रख सकते हैं और इसमें काफी सारे कपड़े आ जाएंगे। मैं आपको दिखा देती हूँ। तो इसमें काफी सारे हमारे लड्डू गोपाल जी के कपड़े आ जाएंगे और ये छोटे छोटे जो छोटे छोटे हैं ये तो काफी सारे आ जाएंगे। तो इसमें आप लड्डू गोपाल जी को अगर कहीं घुमाने ले जा रहे हैं तो इस तरीके से आप ड्रेसें रख सकते हैं। तो इसमें काफी सारे कपड़े आ जाएंगे और आप पेयर बना बना के रख लें इस तरीके से। और आप कहीं भी घूमने जा रहे हैं सर्दियों में तो आप इस तरीके के कपड़े लेके जा सकते हैं और इस तरीके की बकेट में रख के अपने लड्डू गोपाल जी के कपड़े ले जा सकते हैं। तो आपको कैसी लगी आज की वीडियो आप बताना कमेंट में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। राधे राधे, जय श्री कृष्णा।